Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे प्रेगाबालिन मेडिसिन के बारे में। तो हम सीखेंगे उसके बेसिक यूज़ के बारे में कि कौन से अलग-अलग मेडिकल कंडीशन को प्रेगाबालिन ठीक करता है, जानेंगे उसके Dose के बारे में, सीखेंगे उसके Side effects and warning and contraindications की डिटेल स्टडी करेंगे और जानेंगे कि प्रेगाबालिन कैप्सूल्स को कौन से अलग-अलग मेडिकल कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for being PHARMAROCKS family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सीखिए अलग-अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, कौन सी दवा यूज़ होती है, उनके Dose क्या होते हैं, फिर उनके Side effects, warning, contraindication, medicine course के अंदर PHARMAROCKS के ऊपर। तो PHARMAROCKS के ऐप पर हमने एक कोर्स बनाया है मेडिकल, मेडिसिन कोर्स की, जिसके अंदर आप अलग-अलग दवाइयों के बारे में सीख सकते हैं डिटेल में, वो भी काफ़ी सरल भाषा में और अफोर्डेबल प्राइस में। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए हमें 9016312020 नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर और डायरेक्टली डाउनलोड करें हमारा ऐप की जो एंड्रॉयड एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पे, Apple iPhone app app store पे, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें जिसका नाम है Hollywood to Hindi explain. Link हमने description box as well as comment box में आपको दे दी है। तो आप समझिए प्रेगाबालिन मेडिसिन के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम एंटी एपिलेप्टिक ड्रग्स कहते हैं। ऐसी दवाई है कि जो स्पेशली एपिलेप्सी और सेंट्रल नर्वस सिस्टम से जुड़ी बीमारियों को ट्रीट करने के लिए यूज़ की जाती है। और प्रेगाबालिन क्या करता है, एपिलेप्सी और एंजाइटी वगैरह जो प्रॉब्लम होती है, एंजाइटी मतलब कि जो चिंता होती है आपको, एपिलेप्सी की जो प्रॉब्लम होते हैं उसको जो है वो ठीक करता है। और साथ ही साथ जो न्यूरॉन्स रिलेटेड जो पेन होते हैं कि जिसको नर्व पेन कहा जाता है, तो उसके इलाज में भी प्रेगाबालिन के जो कैप्सूल्स है वो यूज़ किए जाते हैं। तो सिंपली हम कहें तो जो मिर्गी के दौरे पड़ते हैं लोगों को, तो उसके इलाज में ये मेडिकेशन जो है वो खासकर यूज़ की जाती है कि जिसको एपिलेप्सी कहा जाता है इंग्लिश के अंदर, और हिंदी में हम उसको सिंपली कहते हैं कि मिर्गी का दौरा पड़ना या फिर बार-बार जो मिर्गी के दौरे पड़ते हैं किसी को, एपिलेप्सी के जो सिम्टम्स डेवलप होते हैं उसको ये प्रेगाबालिन कैप्सूल्स जो है वो ट्रीट करते हैं। तो यहाँ पे आप देखो किस तरह से आपको कन्वल्जन्स जैसा होना या फिर एपिलेप्सी के जो कॉम्प्लिकेशंस होते हैं उसको ये मेडिकेशन जो है वो ठीक करती हैं। तो उसके लेबल की हम स्टडी करें तो यहाँ पे जो कंपनी जो टोरेंट फार्मास्यूटिकल उसको मैन्युफैक्चर कर रही है तो उनका एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन हम देखते हैं कि जिसका नाम है प्रेगालिन करके ये टैबलेट्स है सेवेंटी फाइव एम जी, तो ये उसका ब्रांड नेम है Pregalin seventy five. Seventy five मतलब कि इसके अंदर सेवेंटी फाइव मिलीग्राम जितनी मेडिकेशन है कि जिसका सॉल्ट है प्रेगाबालिन, और ये हार्ड जिलेटिन कैप्सूल्स के तौर पे ये कैप्सूल्स के अंदर मेडिकेशन जो है वो अवेलेबल है। फिर आर एक्स ओनली मेडिकेशन रहेगी, प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन रहेगा। और स्टोरेज कंडीशन भी लिखा है कि तीस डिग्री ये ज़्यादा टेम्परेचर से आपको स्टोर नहीं करना है उसको, और मॉइस्चर से उसको जो है वो प्रिवेंट करवानी होती है। साथों साथ यहाँ पे मैन्युफैक्चर की डिटेल है कि टोरेंट फार्मा के यहाँ पे आप लोगो देख सकते हैं और यहाँ पे कंपनी की डिटेल दी हुई है। तो सेवेंटी फाइव मिलीग्राम के जो कैप्सूल्स जो है वो खासकर अवेलेबल है मार्केटेड फॉर्मुलेशंस के अंदर। तो यहाँ पे आप उसका पैकिंग भी देख सकते हैं। तो इस तरह से प्रॉपर पैकिंग में ये मेडिकेशन जो है वो अवेलेबल है। और आगे उसके बेसिक यूज़ हम समझे तो सबसे पहले जो नर्व पेन के इलाज में प्रेगाबालिन जो है वो यूज़ की जाती है। नर्व पेन मतलब कि जो न्यूरोपैथिक दर्द जो कहा जाता है कि आपके न्यूरॉन्स के कारण आपके नसों में जो दर्द होता है तो उसको ट्रीट करता है। जैसे कि समझे कि आपको हर्पिस जुस्टर इन्फेक्शन के कारण आपको नर्व पेन हो रहा है, आपके न्यूरॉन्स में दर्द हो रहा है आपको, या फिर आपको एपिलेप्सी मतलब कि मिर्गी के दौरे पड़ते हैं आपको, तो उसके इलाज में भी यूज़ किया जाता है कि जिसको सीजर डिसऑर्डर्स कहा जाता है, न्यूरोपैथिक पेन और डायबिटिक न्यूरोपैथी जैसे कंडीशंस को ट्रीट करते हैं। तो यहाँ पे आप डायग्राम में देखो कि यहाँ पे लिखा है कि पेरिफेरल न्यूरोपैथी के जो सिम्टम्स होते हैं, कि जो न्यूरोपैथी कि जिसको सिंपली हम कहें कि नर्व पेन, तो उसमें और सिम्टम्स होते हैं जैसे कि लॉस ऑफ फीलिंग मतलब कि आपको सेंसेशन कम हो जाते हैं, और शार्प पेन वहाँ पे होता है, बर्निंग सेंसेशन जैसा फील होता है, कई बार नमनेस, टिंगलिंग या फिर फ्रीजिंग, और कई बार हाइपर सेंसिटिविटी जैसे सिम्टम्स डेवलप होते हैं। तो ये कंडीशंस को प्रेगाबालिन के जो कैप्सूल्स है वो ट्रीट करते हैं। फिर ऐसे कंडीशंस की जिसके कारण न्यूरोपैथिक पेन होते हैं, तो सबसे पहले उसमें टॉप पे है डायबिटीज़। अगर आप डायबिटीज़ के पेशेंट हैं तो आपको न्यूरोपैथिक पेन जो है वो हो सकते हैं, जैसे कि पेरिफेरल न्यूरोपैथी के सिम्टम्स आपको और डेवलप होंगे। फिर मोनोन्यूरोपैथी जो कहा जाता है, या फिर रेडिकुलोपैथी जो हम कहते हैं कि स्पेशली आपके न्यूरॉन्स के अंदर पेन होता है। फिर हर्पिस जुस्टर रेटिकुलोपैथी की जो हम कंडीशन कहते हैं कि जिसको डर्मेटोम भी कहा जाता है। फिर स्पाइन सर्जरी या फिर स्पाइनल कॉर्ड के अंदर कोई इंजरी है, कोई सर्जरी की है और उसके कारण आपको दर्द हो रहा है। एचआईवी इन्फेक्शन या फिर एड्स के अंदर भी पेरिफेरल न्यूरोपैथी के जो सिम्टम्स डेवलप होते हैं या फिर मोनोन्यूरोपैथी कि जिसके अंदर आपको न्यूरोपैथिक पेन्स होते हैं, आपके न्यूरॉन्स में दर्द होता है, तो ये इस कंडीशंस को ट्रीट करता है ये प्रेगाबालिन। तो ये मेडिकेशन काम कैसे करता है, तो स्पेशली जो लिगेंड के तौर पे वो काम करता है और अल्फ़ा टू और डेल्टा सब यूनिट होते हैं कैल्शियम चैनल के, वहाँ पे ये जो है वो बाइंड करता है। तो यहाँ पे आप देखो और ये है आपकी मेडिकेशन प्रेगाबालिन और ये है कैल्शियम चैनल्स। तो ये मेडिकेशन क्या करती है, वहाँ पे एक बाइंडिंग कर देते कि जिससे कैल्शियम जो है वो नर्व एंडिंग तक नहीं पहुँच पाते, कि ये ऊपर की एक न्यूरॉन है और ये एक नीचे वाला न्यूरॉन है और बीच में जो जगह होती है उसको साइनेप्टिक क्लेफ्ट कहा जाता है। तो यहाँ पे ये न्यूरोट्रांसमीटर्स रिलीज होते हैं जिससे यहाँ से जो मैसेज आ रहा है वो ये नीचे वाली न्यूरॉन्स तक पहुँचता है कि ये न्यूरॉन को हम नंबर वन दें, उसको नंबर दो देते हैं, बीच में स्पेस है वहाँ पे ये न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज हुआ जिससे जो सेंसेशन आ रहा है, समझो कि पेन के सेंसेशन आ रहा है, तो ये न्यूरॉन से यहाँ तक पेन के सेंसेशन आ रहे हैं। तो उसके लिए ज़रूरी है कि ये कैल्शियम चैनल जो होती है वो वहाँ पे काम करती है और वो कैल्शियम की एंट्री को डिक्रीज़ कर देता है प्रेगाबालिन के, जिससे क्या होता है कि जो कनेक्शन होता है कि जो एक प्रॉपर एक पाथवे बनता है पेन पाथवे, वो आ, क्या होता है, पेन पाथवे पूरा डिस्टर्ब हो जाता है, जिसके कारण पेन के सेंसेशन जो है वो कम हो जाते हैं। काफ़ी कम ग्लूटामेट रिलीज होता है नर्व एंडिंग पे, कि जिससे यहाँ से जो सेंसेशन आ रही है वो इन्फॉर्मेशन यहाँ तक जो है वो नहीं पहुँच पाती, जिसके कारण ये मेडिकेशंस लेने के बाद आपको न्यूरोपैथिक पेन में से जो है वो राहत मिलती है। तो सिंपली ऐसे जो न्यूरोट्रांसमीटर्स रिलीज होते हैं कि जिसके कारण पेन के इम्पल्सेस एक न्यूरॉन से बीजी न्यूरो दूसरे न्यूरॉन्स तक जो है वो ट्रांसफ़र होते हैं, तो वो ये मेडिकेशन क्या करती है, वो ट्रांसमिशन को स्टॉप करवा देती है कि जिससे आपका पेन जो है वो कम हो जाता है। प्रेगाबालिन के Dose के बारे में हम जाने तो ये का जो Dose है वो 75 से लेकर 150 मिलीग्राम बीडी मतलब कि दिन में दो बार। तो और समझो कि ये 75 mg के आप कैप्सूल्स देख रहे हैं तो वो दिन में दो बार आप खा सकते हैं, या फिर 150 mg का आप यूज़ करें तो उसको भी दिन में दो बार जो है वो पेशेंट ले सकता है और मैक्सिमम दिन में 600 मिलीग्राम जितना मेडिकेशन पेशेंट जो है वो ले सकता है। बट उससे ज़्यादा लेने से आपको Side effects हो सकती है, जैसे कि आप ऐसा फील करते कि आपके माउथ में ड्राइनेस जैसा है, तो स्पेशली आपकी ओरल कैविटी के अंदर आपको ऐसा लगे कि आपको सूखापन फील हो रहा है, काफ़ी ड्राइनेस फील हो रही है, आपको बार बार प्यास लगती है।
सेकंड देखें तो इडिमा, मतलब कि स्वेलिंग देखने को मिलती है आपके शरीर के ऊपर, सूजन आ जाती है। तीसरा स्लीपीनेस, आपको नींद आती रहेगी, आपकी विज़न ब्लर हो जाती है, आप कंफ्यूजन में रहते हैं, क्या आप कंफ्यूज रहते हैं काफ़ी, या फिर आपको सिर दर्द जैसा फील होता है, डिजीनेस जैसा फील होता है, और, और कुछ केसेस के अंदर वेट गेन होता है, आपका वजन बढ़ता है प्रेगाबालिन कैप्सूल्स के Side effects के तौर पे। उसके वार्निंग्स देखें तो अगर आपको सीवियर एलर्जिक रिएक्शंस हो रहे हैं तो ये मेडिकेशन को लेना जो है वो बंद कर देना चाहिए कि जिसको हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शंस कहते हैं। तो प्रेगाबालिन को लेना तुरंत बंद कर दे और तुरंत ही इमरजेंसी मेडिकल ट्रीटमेंट ले, जैसे कि आपको हाइव्स डेवलप हो रहे हैं, ब्लिस्टर्स जैसे डेवलप हो रहे हैं, मतलब कि जो रैशेस, यहाँ पे आप देखो कि इस तरह से अचानक से स्किन के ऊपर प्रेगाबालिन को लेने के बाद ब्लिस्टर्स डेवलप हो रहे हैं, तो तुरंत उसको लेना बंद कर दे और ट्रीटमेंट ले। या फिर आपको ब्रीथिंग करने में प्रॉब्लम हो रही है, सूजन हो रही है आपके फेस पे, आपके माउथ में या फिर आपके थ्रॉट रीजन में, तो ये कहते हैं कि हम एलर्जिक रिएक्शंस के तौर पे उसको माना जाता है। तो अगर कुछ भी ऐसा होता है प्रेगाबालिन लेने के बाद तो ये मेडिकेशन को लेना बंद कर दें। अब किन पेशेंट को प्रेगाबालिन नहीं लेनी है, तो सबसे पहले ऐसे पेशेंट की जो डिप्रेशन के पेशेंट हैं, जिनको सुसाइडल थॉट्स आते हैं, तो ऐसे लोग प्रेगाबालिन के कैप्सूल्स को यूज़ ना करें। सेकंड, जिनके लंग्स अच्छे से काम नहीं कर रहे, तो ये लोग भी ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। फिर आप क्रोनिक हार्ट फेलियर के पेशेंट हैं, आपका हार्ट अच्छे से काम नहीं कर रहा, ऑलरेडी हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम से आपको, फिर आपकी किडनीज अच्छे से काम नहीं कर रही या फिर आपका लीवर अच्छे से काम नहीं कर रहा, आपकी विज़न जो है वो कम है, आप सीओपीडी के पेशेंट है, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज़ के, जिसको हम शॉर्ट में सीओपीडी कहते हैं। और सातवीं कंडीशन कि आप एंजियो एडिमा के पेशेंट हैं, कि जो एक एलर्जिक रिएक्शंस के तौर पे हो जाती है, तो ऑलरेडी आप एंजियो एडिमा के पेशेंट हैं तो ये मेडिकेशन ना करें, because उसके Side effects हमने देखी कि प्रेगाबालिन जो है वो स्वेलिंग करवा सकती है, एडिमा करवा सकती है। तो इस तरह से तो आप अगर डिप्रेशन जैसा फील करते हैं और एनजाइटी जैसा बहुत ज़्यादा है आपके अंदर, तो ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। मतलब कि स्पेशली ऐसे पेशेंट की जो सीवियर डिप्रेशन वाले पेशेंट होते हैं कि जिनको बहुत ज़्यादा डिप्रेशन है, ऐसे थॉट आते हैं उनके कि सुसाइडल थॉट या फिर बिहेवियर वाले पेशेंट्स होते हैं, तो उनको प्रेगाबालिन मेडिकेशन नहीं दी जाती। तो ऐसे ही सीखे मेडिसिन कोर्स में डिटेल में दवाई के बेसिक यूज़ के बारे में, उनके Dose के बारे में, फिर उनके Side effects, Warnings, कॉन्ट्राइंडिकेशंस एक साल तक, वो भी अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऐप ऊपर सरल भाषा में जैसे हमने अभी सीखा। तो कोर्स ज्वाइन करने के लिए हमें व्हाट्सएप करें 9016312020 पे। So good luck and all the best.
हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी।